आग्रा में सरवाधेत लोगप्रिय चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें ताना कम्रनगर की पॉश कलोनी बलकेश्वर में महिला की हत्या के बाद सनाटा पसरा हुआ है पुलिस ने तहरीर के अधार पर मुकदमा दाजकार पती पतनी को गिरफतार कर लिया है जबकि नामजद दो बेटों को पकड़ने के लिए पुलिस संभावित इस्थानों पर दविश दे रही है किसी भी घटना की आशंका के चलते पुलिस को तनाट कर दिया गया है थाना कमरनगर बलकेश्वर में कूलर रखने को लेकर एक विवाद में नामजदों ने महिला के सिर पर रोट से प्रहार किया जिससे उसकी मौत हो गई बताया गया है कि बलकेश्व चोराहे के पास रहने वाली कांता का पडोस में रहने वाले मान सिंग से विवाद चल रहा है मान सिंग ने छट पर रखे कूलर को हटाने के लिए कांता से कहा इस बात को लेकर दोनों के बीच विवाद हो गया देखते ही देखते मामले ने तूल पकड़ लिया, मान सिंग और उसके परिजनों ने छट पर पहुंच कर कांता के साथ मार पीट कर दी, सिर्पर सरिया लगने से कांता जमीन पर गिर गई परिवार वाले कांता को अस्पतार लेकर जाते तब तक उसकी सांसे थम गई महिला की हत्या की खबर पर कमला नगर थाने की पुलिस पहुच गई आसपास के लोगों की भीड इकटी हो गई बताया गया है कि रविवार को भी मान सिंग और कांता के बीच जगडा होने पर मामला थाने तक पहुच गया था रिष्टेदारों ने आरोप लगाया है ठेल लगाने वाले मान सिंग ने घर के पास जमीन पर कबजा कर लिया है हां सैकंड फुलोर के उपर लेगा हैं हां सैकंड फुलोर के ऊपर ने जाए पीछै पुलिस ने नामजद मुकदमा दर्जकर, मान सिंग और उसकी पतनी को गिरफतार कर गिया है जबकि उसकी नामजद दो बेटों की तलाश की जा रही है कांता एक इंशोरेंस कमपनी में एजेंट बताई गई है सी न्यूस के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट